Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss next topic and interesting topic, humanization of nature. पिसली जो वीडियो है, उसके अंदर हमने क्या पड़ा था? मानों का प्राकर्ति करन, अब पड़ेंगे हम प्राकर्ति का मानुए करन. देखिए, आज से हमने क्या किया, पिसली जो वीडियो है, उसे हमने आपसे सोचा है कि जो लाइव क्लास है, उसके अंदर ज्यादा इंट्रेस्ट है, वो आप लोगों को आता है. तो इसलिए मैं YouTube पे जो लाइव है, वो क्लास लेता हूँ. तो आपसे कोई भी जो प्रोब्लम लगते हैं, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, लाइव जो चैट है, वो अनेबल है, मैं आपका जो कमेंट है, उनके जो अंसर है, वो जरूर दूँगा. जितने मेरा पोशिबल हुआ, उतना मैं आपका अंसर देने की कोशिश करूँगा. अब बात करते हैं, देखें, अब बात करते हैं, पिछली वीडियो के अंदर हमने नेच्रलाइजेशन आफ हूमन पढ़ा था. उसके अंदर हमने पढ़ा था कि जो मानो है, वो पूरा प्रकरती से डरता था, कैसे अपना जो जीवन है, वो वैतीत करता था, पर प्रकरती है, जो नेचर है, उसे क्यों डरता था, वो सारी चीजे हमने डिसकस की थी, और उसको क्या बोला जाता है, उस स्टेज को, उसको लजाता है, इन्वारमेंटल डिट्रिमिनिजम, तो आज इसके अंदर हम दो चीजे पढ़ेंगे, वो देखते हैं, क्या क्या पढ़ेंगे, पहले क्या है, होमन ने जो टेकनोलोजी है, जो डवलप की है, जो नेचरल, जो नेचर के जो लाह है, उनको अंडरस्टेंड करके उनको समझने के बाद उन्होंने क्या क्या जो टेकनोलोजी है, उसकी जो डवलपमेंट है, वो की है, उससे क्या क्या उन्होंने अपनी जो लाइफ थी, उसको इजी बना लिया, make their life easy, जैसे जैसे जो टेकनोलोजी है, वो बढ़ती गई, मानोंने जो टेकनोलोजी है, उसक को इजी बना लिया है तो आट एक प काम को टेक्नोलोजी की दवारा उसने यह ऑना इसनल मान न यह से हम पता लगा इसमें किस चीज़ के symptom है वो सारी चीज़े हम DNA से पता है वो लगा सकते हैं science laboratory बना दी गई और काफी जो चीज़े हैं वो बना दी गई जिसे हमारी जो life है वो काफी easy हो जाए आगे सुनिए आगे क्या अगला point के आता है people understand environmental and environment and forces of nature with the passes of time time जैसे जैसे time बीटता गया वैसे वैसे मानों ने क्या किया जो environment है और जो nature है इसके forces को समझना start कर दिया इसका जो concept है उसको समझना start कर दिया इसके बाद क्या हुआ क्या मिला इसको मानों को to develop more efficient technology जैसे जैसे मानों ने क्या किया जो नेचर है उसके लाग को समझना स्टार्ट कर दिया वैसे वैसे जो टेकनोलोजी है वो बैटर होते गई जब टेकनोलोजी बैटर हो गई तो मानों की जो लाइफ है वो और भी इजी बन गई इसे एक्जामपल की मैं बात करूँ जैसे health center on highlands जो highlands जो reason होते हैं उन पर क्या क्या कि जो health center वो खोले गई increased urban area जो जो urban area वो increased हुआ satellites in the space जो satellite है वो space के अंदर भेजी गई है उनके जो space है उसके बार में जो information है वो मिली तो यहां पर क्या कहा गया जो scholar है उसने इस phase को इस पूरी जो stage है उसको नाम दे दिया क्यों पोशिबिलिजम संभावव किवे गई थी पर वो complete हो गई है अब बात करते हैं एक आते हैं Griffith Taylor जो Griffith जो टेलर है उन्होंने क्या किया उन्होंने इसे जैसे जैसे मानो है वह प्रकर्ति का इस्तिमाल करता जा रहा रहा है लगातार जो नेचर मोल नेचर करता जा रहा है कुछ सब् внешness के बाद जो परार कम हो हो जैंगे एक टाइप से मैं कहूँ कि जो forest है वो लगातर कम हो जाएंगे तो Griffith Taylor ने दोनों के बीच का एक रास्ता निकाला यदि मानो किस से ड्रेगा नेचर से ड्रेगा तो वो development नहीं कर पाएगा और यदि possibly जो stage रही तो मानो प्रकरते का विनास कर देगा दो अलग चीजे थी अब उसने सोचा कि यदि दोनों चीजे रही तो मानो एक में तो विकास नहीं कर पाएगा एक में जो नेचर है वो खतम कर देगा मानो तो उसने दोनों के बीच के एक रास्ता निकाला जिसको बोला जाता नियू डिट्रिमिनिजम गो स्टोप एंड गो डिट्रिमिनिजम क्यों कहा गया है कि जब हमें नेचर के आउशकता होती है जब हम नेचर का इस्तेमाल करें उसने क्या कहा देखिए जो ग्रिफिक जो टेलर थे उसने इंट्रोड्यूस कराया एग मिडल पाथ बिट्विन एंड पॉसिबिलीजम यहां तक आपको केलेग हुआ उसका जो नाम था वहां नियू डिट्रिमिनिजम और स्टोप एंडगो डिट्रिमिनीजम यह इसने नाम किया यहां पर यहां पे क्या बताया है उसने ये बताया कि यह तो है हमारा नेचर और यह हम मानौ जब मानौ को जब आउशक्ता होती है तो लगातार इसका जो इस्तेमाल है वो करता रहता है इस्तेमाल करता रहा तो कुछ टाइम के बाद ये क्या हो जाएगा कम होता जाएगा खतम होता जाएगा तो एक limited time के बाद ये है ये समाप्त हो जाएगा जब यह समाप्थ हो जाएगा एक limited time के बाद तो क्या होगा जब यह समाप्थ हो गया तो मानों को बड़ा नुक्षान होगा तो इसलिए उन्होंने कहा ग्रिफिट टेलर ने जब मानों को आवशक्ता हो जब इसका इस्तमाल क्या जए जब आवशक्ता न हो तो इसको रोक देना चाहिए कि अब हमें इसकी आवशक्ता नहीं है तो हम नीचर का इस्तमाल नहीं करेंगे तो इस चीज को समझाने के लिए उन्होंने जो हमारी traffic light है उ उसका example दिया जैसे red और green का red और जो green है मेली यह है एक yellow भी है yellow का जदा वो नहीं हमारे यहां पर तो उसने जो traffic light है उसका example दिया और बताया कि जब red light हो red light मिनलब जब हमारी आवशक्ता है वो नहीं हो तो हमें नेचर का इस्तमाल नहीं करना चाहिए जैसे हम traffic light पर होते है तो जब red light आजाती है तो हमें रूपना चाहिए यह संदेश वो हमें देती है तो यहां पर जो ग्रिफिट टेलर हो कर रहे हैं जब हमारी आवशक्ता है वो नहीं होती जब हमें आवशक्ता नहीं है किसी चीज़ की तो हमें जो नेचर है उसका इस्तमाल है वो नहीं करना ग्रीन ग्रीन का मलब है जब हमें आवशक्ता हो जब हमें उस चीज़ का आवशक्ता हो तभी हम इस्तमाल है वो करें यह नहीं है कि जैसे हम जो फोरेस्ट होते हैं उनसे जो लकडिया हम वो लाते हैं तो यह नहीं है कि आज लाए फिर कल भी लाए परसू भी मैं लो काफी कि हमने क्या-क्या store करते रए अपने फाइदे के लिए अपने लालेच के लिए हम उसको बेज़ते हैं या फिर उसको store करते हैं तो उसे क्या होगा कुछ टेम के बाद वह एरिया है वो का खटम हो जाएगा जार वह इस एरिया के अंदर जो हमें nature पर कैसे control है वो करना चाहिए यह ज़िए पॉइंट है वो याद रख सकते हैं कि new determination जो new determination है वो हमें बताती है कि हमें nature पर कैसे control है वो करना चाहिए आगे देखें आज के समय human don't afraid जो मानो हो है वो आज के समय प्रकरती से नहीं डरता है जो nature है उससे नहीं डरता है using nature blindly for the development जो मानो हो है आज वो प्रकरती से नहीं डरता है और वो अपने विकास के लिए अंदादुन्द जो अंदादुन्द है nature का इस्तेमाल है वो कर रहा है मैं कहूं कि वो अपने फाइदे के लिए ज्यादा जो इस्तमाल है वो कर रहा है किसका नेचर का वो यह नहीं देखता कि बाद में क्या effect होंगे वो कुछ नहीं देखता कि अपनी जो development है उसके लिए जो नेचर है उसका लगातार जो इस्तमाल है वो कर रहा है तो उसके कान काफी जादा जो problem है वो बन रही है, काफी ज़्यादा जो problem है, वो मानों को आज phase करने पड़ रही है, जैसे मैं बात करूँ कि जो ozone layer है, उसकी ozone layer जो depletion है, वो हो रही है, global warming है, वो बढ़ रही है, जो ice है, जो glacier में जो ice है, वो लगातर melt है, वो होती जा रही है, और जो land है, वो भी degradation हो रही है, म this damage the environment in the greenhouse effect, जो greenhouse जो effect है, वो देखने को मिलता है, ozone layer, depletion हो रही है, global warming है, melting glacier है, reducing the level of lands, यह जो problem है, वो phase की जा रही है, तो यहाँ पे जो Griffith, जो Taylor है, उसने काफी अच्छा एक जो theory है, वो दी है, कि हमें मानों, जो मानों है, हम जो मानों है, या फिर जो nature है, इन दोनों में एक, क्या होना चाहिए, एक limited, एक limit होनी चाहिए, कि जब हमें आउशकता हो, जब ही हम इस चीज़ का इस्तेमाल करें, यह नहीं कि हमारी आउशकता है, नहीं, हमने फिर भी उसका इस्तेमाल है, वो किया है, ऐसी चीज़ नहीं करने चाहिए, बस, आज की class इतने ही थी, ऐसी वीडियो देखने के लिए, थेंक यू,